नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बना रहे हैं केक को सजाने वाली क्रीम। ना तो हमें यहाँ पे आपको क्रीम की ज़रूरत होगी और ना ही किसी और बैटर की आपको यहाँ पे ज़रूरत होगी। नॉर्मल किचन के आइटम से हम केक पे सजाने वाली क्रीम्स आपको बनाना बता रहे हैं। यहाँ पे मैंने पेन में डाला है थोड़ा सा घी और इसके अंदर डाल देंगे हम गेहूँ का आटा, जो कि नॉर्मल सभी के घर में मिल जाता है। दोस्तों हर इंसान क्रीम नहीं लाना पॉसिबल नहीं होता है और ना ही क्रीम इस टाइम पे अवेलेबल होती है। कई बार हमें क्रीम मिलती है, कई बार नहीं मिलती है। तो केक आप घर पे बना रहे हो, नॉर्मल आटे से भी केक बनाई जा सकती है, सूजी से भी केक बनाई जा सकती है और बिस्किट से भी केक बनाई जा सकती है। केक के नीचे लिंक आपको मैं दे रही हूँ। और आपको केक सजाने वाली क्रीम बनानी है तो इसके लिए इसको थोड़ा रोस्ट करेंगे घी के अंदर। जैसे कि हम हलवे के लिए आटा रोस्ट करते हैं वैसे ही मैंने यहाँ पे रोस्ट कर लिया है। और अब इसके अंदर शुगर और पानी जो मिक्स किया हुआ है वो डाल देंगे। मैंने शुगर को पानी के अंदर घोल लिया है और उसी पानी से अब हम इसको इसका घोल जो है वो प्रिपेयर कर लेते हैं। तो बहुत ही बढ़िया सी केक पे सजाने वाली क्रीम हम घर पे भी बना सकते हैं, जो बच्चों के लिए हेल्दी भी होती है, खाने में भी अच्छा टेस्ट आता है और आप घर पे इसे आसानी से बना भी सकते हो। एक नई टिप्स होगी आपके लिए और ये बहुत ही यूजफुल भी होंगी। तो अभी देखिए आटा जो है अच्छे से प्रिपेयर हो गया है, यानी सिक गया है। तो अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर पानी डाल देंगे और ध्यान रखें पानी के अंदर शुगर मैंने मिक्स की हुई है। तो देखिए अच्छे से घोल जो है बैटर जो है प्रिपेयर हो गया है। अब इसका थोड़ा सा डार्क कलर और लेने के लिए यहाँ पे मैं कोको पाउडर डाल रही हूँ। आप बिना कोको पाउडर के भी केक को डेकोरेट कर सकते हो। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल से बढ़िया से स्मूथ चिकना और एकदम से तैयार हो गया है। ये मैंने लिया है एक पेपर और कोई भी आप थैली ले सकते हो जो भी आपके पास में हो अवेलेबल। और इस तरह की ये जो नोजल आती है केक सजाने वाली, एक आप घर पे रखिए, किस किसी भी डिजाइन्स की हो तो इस तरह की बहुत सारी आती है। पचास साठ रुपये में आपको छोटी छोटी नोजल पिन मिल जाती है और किसी भी जिपर की जो इस तरह की थैली होती है उसके अंदर आप डाल सकते हो। तो ये मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। अब ये यहाँ पे सेट हो गई है अच्छे से। तो इस जिप पर जो थैली है इसके अंदर आप बैटर इंसर्ट कीजिए और इसके बाद आप के, केक को डेकोरेट कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैंने जार के अंदर डाल करके पीस लिया था ठंडा होने के बाद, और इस तरह से केक पे फैला करके केक को आप स्मूथ यानी चिकना कर लें। उसके बाद आप फिर से केक पे फैलाइए और केक की जो कॉर्नर्स है वो आप उसको चिकना कर लीजिए। तो एक ही बैटर से मैं आपको इसको केक के ऊपर सजाना बता रही हूँ। इसके बाद मैं आपको अलग अलग डिजाइन्स भी बताऊंगी कि अलग अलग जो नोजल्स होती है ना उससे अलग अलग डिजाइन्स भी आप बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको बिल्कुल से स्मूथ और चिकना कर लिया है बैटर डाल करके।
और अब हम अपनी केक को ऊपर से गार्निशिंग कर लेते हैं। तो जो प्लास्टिक की फूल वाली थैलियाँ होती हैं उसके अंदर आप वो नोजल पिन डाल करके और इस तरह से इसको डिज़ाइंस कर सकते हो केक के ऊपर। बहुत ही आसान है, बिल्कुल मार्केट से बढ़िया केक घर पे रेडी हो जाता है और एकदम से आप इसको मार्केट से ज़्यादा सुंदर खूबसूरत घर पे डिज़ाइन कर सकते हो। तो ये देखिए केक डिज़ाइंस हो गया है और इसके साइड को भी हम डिज़ाइंस कर लेंगे और फिर आप इसको काटिए। जब भी जी चाहे आप घर पे केक बनाइए, बहुत ही चीप होता है, बहुत ही सस्ता घर पे प्रिपेयर हो जाता है। अब मैं आपको कुछ एक डिज़ाइंस बता रही हूँ जो नोजल्स से साइड की जो डिज़ाइंस बनती है वो आप इस तरह से देखिए, घर पे बने हुए जो हलवे का बैटर होता है उसको थोड़ा सा मिक्सी जार के अंदर डाल करके स्मूथ कर लीजिए चिकना, और ठंडा होने के बाद, और फिर आप उससे देखिए तरह तरह की डिज़ाइंस बना सकते हैं। तो ये तरह तरह के अलग अलग डिज़ाइंस की नोजल है और इनसे मैं इस तरह से बना रही हूँ। बहुत ही आसान है, बिना क्रीम के, बिना महंगे इंग्रेडिएंट्स के आप नॉर्मली सस्ते सस्ते इंग्रेडिएंट्स से घर पे केक तैयार कर सकते हो और इस तरह की नीचे की जो लेयर है वो बना सकते हो। तो दोस्तों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो? प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें ताकि लोग घर पे अपने घर के इंग्रेडिएंट्स से केक को सजा सकें। तो आज आपने देखा कि किस तरह से गेहूं के आटे से और जो एकदम शाइनी क्रीम बना करके और हम इस तरह से घर पे सजा सकते हैं केक को बहुत ही खूबसूरत डिजाइन्स से। बहुत सारी लेयर यहाँ पे मैंने प्रिपेयर की है अलग अलग नोजल्स की सहायता से। तो ये हमारी लास्ट डिजाइन्स हैं, इस तरह से देखिए आप, बहुत ही खूबसूरत सी। तो thanks for watching, thank you. आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।